ये आज मैं आपके लिए ये वाली पैंट और सलवार का कॉम्बिनेशन है जो ऊपर से सलवार की तरह होती है बट नीचे से पैंट की तरह। तो इसकी मैं ज़रा आपको बता देती हूँ मेज़रमेंट कैसे लिया है। तो इसकी जो लेंथ है वो ली है मैंने थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स में से माइनस कर दिए फोर, तो मैंने ये थर्टी टू इंच की ये अभी मैंने कटिंग करी है टोटल, और इसमें वन इंच मैंने सिलाई मार्जिन का प्लस करा है, यानी कि थर्टी थ्री। थर्टी थ्री में मैंने ये जो क्रोच एरिया लिया है ये लिया है टेन इंच, टेन इंच लेके, और जो इसकी चौड़ाई है वो मैंने ऊपर से सेवनटीन और क्रोच एरिया के प्लस टू करके और नीचे से भी सेवनटीन रखा है। बाद में मैं इसकी छटाई करके एक्स्ट्रा निकाल दूंगी जितने मुझे पहुँचे रखने हैं रेडी। तो चलिए अब इसकी देख लीजिए आप अच्छे से, ये नीचे से सेवनटीन है, मैं आपको दिखा देती हूँ एक बारी, और ऊपर से सेवनटीन, ये यहाँ से दो इंच का है। प्लास्टिक जो है मैंने हमारा जो रेडी साइज़ है उसमें से मैंने चार इंच माइनस कर लिया है। ये मैंने छः इंच की बेल्ट ली है और जितनी मेरी इलास्टिक है उसके अकॉर्डिंग मैंने फालतू लिया है। आप जितनी भी इलास्टिक लगा रहे हैं उसका डबल फोल्ड करके और अपनी चार इंच की जितनी भी आपकी रेडी बेल्ट हुई है रेडी चार इंच की होनी चाहिए। तो अब हम इलास्टिक इसके अंदर पहले से ही मैं और इंसर्ट करने के बाद मैं इसको अभी सबसे पहले बेल्ट बाद अब ये क्रोच एरिया जोड़ रही हूँ सलवार का। ये क्रोच एरिया जोड़ के हम इसे इंटरलॉक कर लेंगे। ये दोनों क्रोच एरिया की सिलाई हो गई है, मैंने डबल डबल सिलाइयाँ लगाई हैं तो जिससे कि इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी रहेगी। अब हम जो एक्स्ट्रा हमारा थोड़ा सा भी फालतू जैसे रेब में हल्का सा भी आ रहा था तो हम साथ साथ कटिंग करते जाएंगे नाप नाप के। ये जो कपड़ा है ये बहुत सिल्की है। अब हमने दो दो इंच का दोनों तरफ निशान लगाया है और इसको इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे, जैसे हम सिंपल सलवार में करते हैं। ये बैक साइड की हमने प्लेट डाली है और अब इसके साथ सलवार को जॉइंट कर देंगे बैक से बैक मिलाते हुए। मैंने छः इंच के आसपास दोनों तरफ छः छः इंच, ये हम छः छः इंच का निशान लगाएंगे जहाँ से हमारी चुनट आएंगी। तो हमने निशान लगा के हम अपनी बेल्ट को जॉइंट कर रहे हैं। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है और ऐसे ही वीडियो आपको और भी देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करना। तो अब ये हो गया है, यहाँ से मैं डबल सिलाई लगा ली है, फिर बाद में हम टॉप स्टिच भी लगाएंगे। ये हो गई है, यहाँ से हम डबल स्टिच करके अब हम इसमें चुनर डालेंगे। बिल्कुल छोटी छोटी प्लेट्स डालनी है, ज़्यादा बड़ी बड़ी नहीं डालनी है, वरना इसकी लुक इतनी अच्छी नहीं आती। तो बिल्कुल छोटी छोटी प्लेट्स डल रही हैं और ये सारी प्लेट्स अंदर की तरफ डलेंगी।
तो ये हमारी प्लेट्स की जो है कंप्लीट हो गई है। वन इंच मेरा एक्स्ट्रा ही था तो मैंने सिक्स इंच मान के चला था, हमारे फाइव इंच में ही प्लेट सारी आ गई हैं। और इसको हम दूसरी तरफ भी ऐसे ही अंदर की तरफ आपको ध्यान रखना है कि दोनों प्लेट की सामने की तरफ एक दूसरे की तरफ फेस हो। और ये अब छोटी छोटी प्लेट्स, यहाँ भी छोटी छोटी प्लेट्स डली हैं। हमारी ये प्लेट्स हो गई। अब इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा रहे हैं हम। आप जब भी सलवार बनाते हैं तो टॉप स्टिच, और ये हम लास्टिक में Stitching करके लास्टिक भी हमने सेट कर दी है। और मेरी आदत है मैं जब भी सलवार में हल्का सा भी देखती हूँ तो मैं फिनिशिंग करने बैठ जाती हूँ। अब हम इसकी लेंथ नापेंगे कि हमारी टोटल लेंथ है कितनी। तो हमें जितनी रेडी चाहिए, अब मुझे छत्तीस चाहिए तो मैं जितना भी नीचे का एक्स्ट्रा है या थोड़ा सा भी रेप में आ रहा है तो इसे अच्छे से परफेक्टली चारों साइड कट करके और मैं यहाँ से इसको कट कर दूँगी हाफ इंच की। अभी हम पोंचे निशान लगा रहे हैं तो हमें इसमें प्लेट्स लगानी है। तो ये साइड से मैंने चार इंच और लेंथ में मैंने फाइव इंच की ये सिलाई लगाई है। ये दोनों मतलब जो सलवार का जो सेंटर पॉइंट निकाल के पोंचे का और वहाँ पे मैंने ये लगाई है, मतलब दोनों किनारे वाले साइड इस तरफ है और ये बीच में लगा रहे हैं सिलाई, स्ट्रेट लगा रहे हैं बिल्कुल पाँच इंच की। अब ये दोनों तरफ कितना आएगा, अब ये मैंने पोंचे की पट्टी भी कट कर ली है। तो पोंचे मुझे साढ़े पाँच के बनाने हैं, तो मुझे लग रहा है कि हाँ इसमें अभी प्लेट्स और डलेंगी। तो मैं सारी तीन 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 एक एक पोंचे में तीन तीन बॉक्स प्लेट डलेंगी। तो अभी हमने पहले पोंचे रेडी कर लिए, अब हमने अपना पोंचा जॉइंट करना है। इसमें हमने बॉक्स प्लेट और लगानी है, तो हमने ये वन इंच की गैपिंग में और फोर्थ इंच की लेंथ में एक एक बनाई, यहाँ से भी एक साइड से बनाई, दोनों तरफ से बना ली है। अब हम अपना पोंचे को जोड़ेंगे, पोंचा बनाएंगे। और आपको पोंचे में हमेशा बुकरम यूज़ करनी है। इसमें आपको पेपर पेस्टिंग या फ्यूजिंग पेपर नहीं यूज़ करना, वरना वो फिनिशिंग नहीं आएगी पोंचे में। इसमें जैसे सलवार होती है, मतलब इसमें फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। और हमने इसमें बटन भी लगाने हैं, जहाँ जहाँ हमने बॉक्स प्लेट डाली है उसके एंड में हम बटन लगाएंगे। ये जिस कस्टमर की सलवार थी उसको इतनी जल्दी थी कि मैं इसकी पिक भी नहीं ले पाई, वो फटाफट ले गई। अब यहाँ से पोंचा ले लेंगे। अगर आपको तुरपाई अच्छी लगती तो आप तुरपाई कर लीजिए। मैंने टॉप स्टिच वैसे लगा दी है और इसको हम साढ़े पाँच की रख के हम पूरी सलवार पे फिनिशिंग कर लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़ा जितना भी है उसकी कटिंग कर देंगे। अब ये जिसकी सलवार थी ये मतलब सिलते ही कस्टमर आके लेके चले गई, मैं पिक भी नहीं ले पाई। तो मैंने उसने एक जैसी दो सलवार सिलवाई थी, तो मैंने दूसरी सलवार की पिक डाल दी है और हमने इसकी पूरी फिनिशिंग करके और बाद में कटिंग करके इंटरलॉक कर दी थी। जैसे ही मैं करके हटी वो तभी ले गई। तो मुझे अफसोस तो बहुत हुआ कि मैं इसकी पिक नहीं लगा पाई। चलो कोई भी, अगर आपको ऐसी हमारी वीडियो अच्छी लगती है और और देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।
और ये रही दूसरी सलवार की pic. Thanks for watching, bye.